जय श्री स्वामी समर्थ। इस पर्व तीन में दो किस्से आते हैं। जब फोटोग्राफर स्वामी की फोटो लेने आते हैं तब क्या होता है, और निकाला हुआ फोटो स्वामी को दिखाते हैं तब स्वामी उन्हें क्या कहते हैं, फिर स्वामी को चारुगात्र क्यों कहते हैं, क्या है इसका अर्थ और स्वामी कैसे दिखते हैं, सब कुछ इस पर्व में जानेंगे। इसलिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। श्री स्वामी समर्थ और अनसुने किस्से तीन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। श्री स्वामी प्रत्यक्ष अक्कलकोटी साल अठारह सौ सत्तावन से अठारह सौ अठहत्तर में सशरीर मधुर लीलाएं करते थे। तब उस दरमियान वेद शास्त्र संपन्न पंडित माधवराव रामचंद्र मैसलगीकर उर्फ माधवाचार्य ने स्वामी कृपा के आशीर्वाद से चार अध्याय संस्कृत चरित्र लिखे। स्वामी की उपस्थिति में प्रकाशित भी हुए। तब समय था अगस्त अठारह सौ बहत्तर का। फिर ये चरित्र ग्रंथ बड़ौदा के श्री पट्टनकर ने उन्नीस सौ पचहत्तर में फिर से प्रसिद्ध किया। उसमें साल अठारह सौ छिहत्तर में कोडैक कंपनी जो कि कैमरा बनाती थी, तब इसी कोडैक कंपनी ने स्वामी के पहले फोटो निकाले। तब कोडैक कंपनी ने अपने कंपनी की प्रसिद्धि के लिए स्वामी का फोटो निकालने के लिए एक यूरोपियन फोटोग्राफर अक्कलकोट भेज दिया। किंतु उस परदेसी अतिथि को क्या पता स्वामी की महिमा, इसलिए बिना अनुमति स्वामी को पूछे बिना ही उसने स्वामी के फोटो निकाला। निकाला हुआ फोटो जो भी देखता उस हर एक को फोटो में स्वामी अलग-अलग स्वरूप में नजर आते। किसी को मारुति, किसी को विट्ठल, किसी को खंडोबा। और जब ये स्वामी का फोटो खुद स्वामी को दिखाया गया तब स्वामी जोर जोर से हंसते हंसते चिल्लाए, हम क्या ऐसे बंदर जैसे दिखता है क्या? वहां के मौजूद स्वामी भक्त और फोटोग्राफर ने वो फोटो फिर से देखा तो श्री स्वामी महाराज के बदले सबने उसमें एक बंदर को ही देखा था। इस घटना का उस यूरोपियन फोटोग्राफर पर विलक्षण प्रभाव पड़ा। महाराज की फोटो बिना उनके अनुमति के खींच लिया, ये भारी भूल उस फोटोग्राफर के ध्यान में आई। वो बार-बार क्षमा मांगकर स्वामी को शरण आने लगा और फिर से नम्रता से स्वामी की फोटो के लिए परमिशन मांग ली। फिर क्या, करुणा सागर दयालु क्षमाशील स्वामी महाराज ने यूरोपियन फोटोग्राफर को अपनी फोटो निकालने के लिए अनुमति दे दी।
फिर अपने भक्तों के साथ, अन्य भक्त परिवारों के साथ फोटो निकालने की अनुमति दे दी। उस फोटो में महाराज के मस्तक के आसपास एक तेजस्वी वलय आया था, एक गोल्डन ऑरा। ये फोटो कर्नल ऑलकॉल ने प्रसिद्ध किया। अब स्वामी के फोटो अच्छे आने लगे थे क्योंकि स्वामी से अनुमति जो ली थी। इस प्रसंग से एक बात तो समझ में आ गई कि स्वामी सम्मति के बिना, उनके कृपाशीर्वाद के बिना कोई उन्हें कैसे कैमरा में कैद कर सकता है, है ना। स्वामी के छायाचित्र की एक और विलक्षण प्रसंग सामने आता है। एक दिन हुआ यो कि स्वामी की फोटो निकालने के लिए अनेकों फोटोग्राफर अक्कलकोट आने लगे, किंतु स्वामी की इच्छा जब रहती तभी फोटो आते थे, अन्यथा नहीं। उनके इच्छा विरुद्ध पूछे बिना छुपके छुपके लिए फोटो काले आते थे, रंगहीन आते थे, ढंग से नहीं आते थे। एक दिन हुआ यूं कि एक फड़के नाम के फोटोग्राफर स्वामी का फोटो निकालने स्वामी के पास आया। उसने स्वामी के पास आकर अपनी मंशा बताई। तब स्वामी ने उसे कहा, फोटो खींचने के लिए पांच बजे आओ। ठीक कहे अनुसार फड़के फोटोग्राफर पांच बजे अपना कैमरा लेकर स्वामी के पास गया, किंतु स्वामी ने तो फोटो की बात भी नहीं निकाली। सात बजे तक स्वामी अपना अपना काम निपटाते रहे। फिर एकदम से स्वामी ने फड़के फोटोग्राफर को कहा, निकालो फोटो। किंतु अंधेरे में अब फोटो कैसे आएगा? उस समय कैमरे में फ्लैश की सेटिंग भी नहीं थी, केवल दिन में ही फोटो अच्छे आते थे। फड़के ने अंधेरे की ये बात स्वामी को बता दी। स्वामी पेट धरकर जोर जोर से हंसने लगे। फिर स्वामी ने फड़के फोटोग्राफर को फोटो निकाले बिना ही कैमरे की कांच धोने को कहा। स्वामी की एक सुंदर फोटो कांच पर आई थी। स्वामी के अनुमित बिना कुछ नहीं हो सकता, यही सत्य है। किंतु प्रेम भक्ति से स्वामी सदैव अपने भक्तों के हृदय में वास करते हैं। स्वामी को भक्त जन प्रेम से चारुगात्र कहते थे। अब चारुगात्र का अर्थ क्या है? चारुगात्र अर्थात सुंदर शरीर, तेजस्वी, अलौकिकता का स्वरूप, दैवी पुरुष। क्योंकि स्वामी कांति इतनी दिव्य तेजस्वी, गुलाब के पंखुड़ी के जैसे गुलाब रंग की कोमल त्वचा स्वामी की है। स्वामी का तेज इतना था कि एक दृष्टि से, एक टक से स्वामी की ओर कोई भी देख नहीं पाता था। काल प्रसंग स्वामी उग्र रूप भी धारण करते थे, इसलिए कभी कोई बेधड़क स्वामी के सामने गया ऐसा कभी हुआ नहीं। राजे महाराजे, ज्ञानी, तपस्वी, पंडित, योगी, महायोगी, हठ योगी, उस समय संपूर्ण जग पर राज करने वाले ब्रिटिश अंग्रेज अधिकारी भी बेधड़क रुबाब में, मस्ती में, अपने गुर्मी में स्वामी के सामने जाने का जरूरत नहीं करते थे।
कोटि सूर्या सम दाहक तवचर्या, कोटि चंद्र सुशीतल परे तु गुरुवर्या। भीमा नदी के किनारे गांव में रहने वाले दशग्रंथि माधवाचार्य मैसलीगकर ने भी स्वामी का स्वरूप वर्णन किया है। जन्म शून्य दिव्य रूपो रवि महासूर्य वंदितः, आदर्शवत दृश्य सूक्ष्म गंड युग्म सुमंडितः, सुनासो निमिष सुम्भ्रु करुणा पूर्ण लोचनः, शरत्पूर्णेन्दु वदनो स्फाटिक्य मणिभूषितः, सुंदरांगो दिव्य बाहु कटी मेखल शोभितः, कौपीनधारी रंभोरु कंज कोमल पादकः। अर्थात श्री स्वामी महाराज जन्म शून्य होकर सूर्य समान दिव्य रूप हैं। देवी देवता भी उन्हें वंदन करते हैं। स्वामी का कपाल अर्थात भाल भी अत्यंत तेजस्वी मनमोहक है। नाक सीधा और सरल है। नेत्र कमल में जिसके कृपा ही कृपा दिखती है। शरद ऋतु के पूर्ण चंद्रमा समान महाराज के मुख की शोभा है। स्फटिक की माला स्वामी पर जच रही है। स्वामी काया अत्यंत सुंदर है। स्वामी अजानुबाहु है। स्वामी कौपिन पीताम्बरधारी है। जन्मजात बच्चे समान स्वामी की त्वचा अत्यंत कोमल और मृदु है। उगते हुए सूरज के किरणों समान शरीर का रंग है। स्वामी चरण भी अत्यंत कोमल और चरणों के बीच की उंगली अंगूठे से बड़ी है। इस तरह मैसलगीकर ने अपने ग्रंथ में स्वामी वर्णन किया है, क्योंकि स्वामी के साथ उनका निकट का सहवास रहता। स्वामी का आशीर्वाद उन्हें पूर्णतः प्राप्त था। स्वामी की शरीर यष्टि ही कुछ ऐसी है जो प्रथम दर्शन से ही मन पर दिव्य छाप पड़ती है। स्वामी आयु से बड़े दिखते हैं, किंतु एक युवक को भी लज्जा आए इस तरह स्वामी का उत्साह रहता। माथे पर गंध का सीधा टीका, नयन तीक्ष्ण और भेदक, श्री गणपति बापा के समान बड़े कान और लंबोदर, गले में कभी स्फटिक माला, कभी रुद्राक्ष, तो कभी भक्तों ने प्रेम से पहनाई हुई ताजी फूलों की माला। ऐसी मोहक स्वरूप वाले स्वामी को यूं ही नहीं भक्त चारुगात्र कहते हैं। श्री आनंद महाराज एक बार अक्कलकोट आए। वटवृक्ष के नजदीक के कुंड में उतरकर हाथ पैर धोने लगे। तब वटवृक्ष की एक छोटी डाली उन पर गिरी। तब भी उन्होंने ऊपर देखा तो स्वामी की मनमोहक मूर्ति उनके नजर में आई। उस दर्शन से वो वही के वही स्तब्ध रहे, उनका वही ध्यान लगा। स्वामी हंसते समय पेट पकड़कर हंसते थे। बहुत कम किंतु मूल्यवान बातें करते थे। ज्यादातर एक एक शब्द तीन तीन बार उच्चारते थे। बातें कभी मराठी, कभी हिंदी, तो कभी दोनों मिक्स करके कहते थे। ममता अहंकार वर्जो विषयेषु विरागवान, षट शत्रु विजयी शीतो षट तरंग सुभंग कृत, मायावी नहीं एवस्तो नित्य तृप्तो विराश्रय, लिप्ता नास्ति कदाप्यस्य त्रुटक्षुधादि विवर्जितः, यत्र यत्र स्थलं पूतं तत्र तत्र वसत् सदा। चतुर्विधा वर्णजातः पूज्यते च यथा तथा। भूतं भविष्य वक्ता ही दृष्टा निष्ठे च विन्दति। अन्य चित्रम चैकमस्ति अधानम नहीं कस्याधीत। अर्थात स्वामी ने मोह, ममता, अहंकार इनका त्याग किया था। काम, क्रोध आदि षड रिपु स्वामी ने जीते थे। कपट, लोभ स्वामी को पता ही नहीं था। सदैव आनंदी समाधानी रहते थे। भूख प्यास उन्हें विचलित नहीं करती थी। चार वर्णों के लोग भी उनको पूजते थे, पूजते हैं और पूजते रहेंगे। स्वामी किसी के अधीन नहीं रहते। भूत भविष्य वर्तमान जानने वाले स्वामी किसी के अधीन नहीं थे। स्वामी भक्त आद्य चरित्रकार भागवत कहते हैं, स्वामी स्वरूप तेजस्वी उग्र रहकर भी भक्तों का मनोरथ पूर्ण करने के लिए वह सौम्य और शांत भी है। श्लोक, दोहा, वेद तंत्र, अभंग, आरतियां कभी भी बोलते थे। स्वामी को अपने भक्त अत्यंत प्रिय हैं। भक्तों के लिए अपना स्वरूप भी बदल लेते हैं और ऐसे भक्त प्रतिपालक करुणानिधि स्वामी को कोट कोट प्रणाम। उम्मीद है फोटोग्राफर किस्सा और स्वामी स्वरूप आपको अच्छा लगा हो। अगले वीडियो में स्वामी का सामर्थ्य जानेंगे। जय श्री स्वामी समर्थ।